जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त केबी और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि उत्तर प्रदेश में जो सुपर टेट का एग्जाम होता है उसके लिए हमें करंट अफेयर्स की तैयारी किस प्रकार से करनी चाहिए। अब यहाँ पर सुपर टेट एग्जाम की अगर हम लोग बात करें तो 30 प्रश्न डायरेक्टली आपके करंट अफेयर्स से पूछे जाते हैं और अगर आपके करंट अफेयर्स की तैयारी बेहतर है तो इस एग्जाम को आप आसानी के साथ में क्रैक कर सकते हैं और उत्तर प्रदेश में जो शिक्षक बनने का आपका सपना है उसे भी आप यहाँ पर पूरा कर सकते हैं। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इसके बाद में अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं यहाँ पर करंट अफेयर्स का कोर्स भी लेके आऊँगा जो कि आपके सुपर टेट एग्जाम के लिए जरूरी होगा। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहले भी मैं आपको कई बार अपने डेली करंट अफेयर्स वाले वीडियो में ये बता चुका हूँ कि अगर आप किसी भी प्रकार के एग्जाम की तैयारी करते हैं और उसमें करंट अफेयर्स पूछा जाता है तो पहले आपको दो कार्य करने अनिवार्य होते हैं। पहला कार्य क्या है? तो पहले कार्य में आपको ये करना होता है कि उसमें जो सिलेबस दिया हुआ है उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम सिलेबस की बात करें तो ये आप देख सकते हैं सिलेबस में दिया हुआ है जनरल नॉलेज करंट ऑक्यूपेशंस। क्या है? General knowledge and current occupations, और ये आपके 30 नंबर का होता है, यानी कि 30 प्रश्न यहाँ से आपके पूछे जाते हैं। अब ये तो हमारा हो गया सिलेबस। अब सिलेबस में अगर हम लोग थोड़ा सा और अंदर जाते हैं तो इस टॉपिक में आपको मिलता है समसामयिक महत्वपूर्ण घटनाएं, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय, प्रदेश से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं, इसके अलावा स्थान, व्यक्तित्व, रचनाएं, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय पुरस्कार, खेलकूद, भारतीय संस्कृति और कला। इसके बाद में यहाँ पर लगा दिया है आदि शब्द। अब ये जो आदि शब्द होता है ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है। आदि का मतलब हो गया कि जो भी हमारे बाकी बचे हुए टॉपिक हैं उन सभी को भी यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया। तो यहाँ पर अब हमने पहला चरण कंप्लीट कर लिया है, यानी कि जो हमारा सिलेबस है उसमें हमने देख लिया है कि किनके बारे में बात किया गया है। दूसरा चरण इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यानी कि दूसरे चरण के अंतर्गत आपको पेपर का एनालिसिस करना होता है, यानी कि आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके जो प्रीवियस ईयर पेपर रहे हैं उन्हें आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना होता है और बहुत ही अच्छे से समझना होता है। तो अभी तक सुपर टेट का एग्जाम दो बार हुआ है, तो हम लोग अब यहाँ पर उन एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे उनके ऊपर थोड़ा सा फोकस करेंगे। फिर मैं आपको लास्ट में अपना एनालिसिस दूंगा कि कैसे आपको तैयारी करनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए 2019 के जो आपका एग्जाम हुआ था ये शायद 2018 का है। तो चलिए पेपर पे नहीं जाते हैं, प्रश्न किस प्रकार के पूछे गए हैं उनके ऊपर हम लोग फोकस करते हैं। तो पहला प्रश्न आप देख सकते हैं, इसमें पुस्तक का नाम पूछा गया है। दूसरे प्रश्न की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश सरकार की भाग्य लक्ष्मी योजना के बारे में पूछा गया है। फिर यहाँ पर पुस्तक आ गई, अकबरनामा पुस्तक है। फिर यहाँ पर हमारे एक भारत कला भवन के बारे में पूछा गया है। उसके बाद में पूछा गया है जलीकट्टू त्यौहार के बारे में। तो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर भवन हो गया, दो आपके पुस्तक वाले हो गए, एक हमारे उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर हो गया और एक हमारा हो गया त्यौहार से या फिर जो हमारे आयोजन राज्यों के द्वारा किए जाते हैं।
उसी प्रकार से अगर हम लोग आगे बात करें तो उत्तर प्रदेश में किस नगर को भारत का सिराज कहा जाता है? नैमिषारण्य जो पवित्र स्थल है वह आपको उत्तर प्रदेश के किस जिले में मिलेगा? सूर्य मंदिर उड़ीसा में किस स्थान पे है? उस पाल शासक का नाम बताइए जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापित किया। विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये तो आपके टेट और सुपर टेट का बहुत ही फेवरेट सवाल है। पेपर गोल्ड किसे कहा जाता है? कौन से ग्रह को लाल ग्रह यहाँ पर कहा जाता है? लोकटक जो झील है वह आपको किस राज्य में मिलेगी? भारत की जो पहली पूर्णकालिक रक्षा मंत्री थी वे आपकी कौन है? इसके अलावा वर्ष 2017 में शांति, निरस्त्रीकरण और विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार किसे मिला? भारतीय नौसेना में पहली महिला पायलट कौन थी? भारत के अड़तालीसवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन स्थल कौन सा है? स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 के अनुसार भारत का सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? ये आपके 2018 का पेपर है, ध्यान रखिएगा। चौसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता किसे चुना गया? भारत के इक्कीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? किसे संयुक्त राष्ट्र संघ का नौवां महासचिव नियुक्त किया गया? व्यास सम्मान 2017 किसे मिला? और विश्व शौचालय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इसके बाद में पूछा गया कि अगस्त 2017 में फिल्म प्रमाणन बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? वर्तमान में सबसे ज्यादा चीनी उत्पादन करने वाला भारतीय राज्य कौन सा है? वर्ष अठारह सौ तिरानवे में किस शहर में स्वामी विवेकानंद ने भारत के प्रतिनिधि के रूप में विश्व धर्म संसद में प्रेरणादायक भाषण दिया था? डूरंड कप ये आपका किस खेल से संबंधित है? कांडला बंदरगाह की बात करें तो इसका नाम बदल करके क्या किया गया है? विश्व मानवाधिकार दिवस की बात करते हैं तो यह किस तिथि को मनाया जाता है? अपनी किस पुस्तक के लिए रविन्द्रनाथ टैगोर जी को नोबेल पुरस्कार मिला था? तो ये हमारा हो गया 2018 का जो पेपर था। फिर हमारा जो 2019 वाला था, इसमें आपके एमसीक्यू टाइप के सवाल पूछे गए, जैसे कि भारत के तेईसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? बुद्धि चरितम नाम का जो महाकाव्य है यह किसने लिखा है? विश्व पर्यावरण दिवस ये आप देख सकते हैं दोनों में पूछा जा चुका है। ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत का स्थान कौन सा रहा है? इसके अलावा नाथ पंथ नाम का जो संप्रदाय है इसके प्रवर्तक कौन थे? निम्नलिखित में से कौन सा कर्नाटक का लोक नृत्य है? कांचीपुरम में जो कैलाशनाथ का मंदिर है इसके जो भीतरी दीवारों के रंगों पर भीतरी दीवारों में रंगों से मूर्तियां बनाई गई हैं, किसने बनवाया था? अब ऐसे जो प्रश्न होते हैं ये आपको बिल्कुल करने नहीं होते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा डीप में अगर जाकर के आप मंदिरों के बारे में पढ़ेंगे तो फिर आप चले जाएंगे यूपीएससी लेवल पर। तो ऐसे प्रश्न होते हैं सिर्फ देखिए, इनको नमस्कार करिए और फिर आगे बढ़िए। मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि 30 में से 30 प्रश्न आपको बिल्कुल भी नहीं करने होते हैं। कोशिश आपकी होनी चाहिए कि 25 से 27 तक क्वेश्चन आप यहां पर सही कर सकें।
मिर्जापुर किसके लिए प्रसिद्ध है? निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का सौवां एयरपोर्ट स्थित है? ग्लास और सिरेमिक अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? 2018 में जो रमन मैग्सेसे पुरस्कार है ये किसे मिला था? उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा वर्ष 2017 का भारत भारती पुरस्कार किसे दिया गया? निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2018 की घोषणा नहीं की गई थी? यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2018 की विजेता कौन थी? पैंसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में वर्ष 2017 के लिए सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार किसने जीता? दिसंबर 2018 में जलवायु परिवर्तन पर जो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ उसका आयोजन कहां पर किया गया? निम्नलिखित देशों में से किसके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 मई 2018 को रामायण सर्किट का शुभारंभ किया है? भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कुंभ मेले को यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर सूची में कब शामिल किया गया? कथकली किस राज्य का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? इसके अलावा सौरभ चौधरी का संबंध किस खेल से है? स्टैचू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है? भारत की जो पहली इंजन रहित रेलगाड़ी है उसका नाम क्या है? मार्च 2018 तक भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? इसके अलावा जो नब्बेवां ऑस्कर पुरस्कार था 2018 वाला, इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी है? मानव विकास सूचकांक 2018 में भारत का स्थान क्या रहा था? द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? फिर अगर हम लोग बात करें तो एग्जाम वॉरियर्स नाम की जो पुस्तक है यह किसके द्वारा लिखी गई है और मिल्क मैन नाम का जो उपन्यास है इसकी लेखिका कौन है? तो इस प्रकार से हमने देखा जो आपके 60 प्रश्न 2018 और 2019 में सुपर टेट के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। अब इन प्रश्नों को अगर हम लोग कैटेगरी वाइज डिवाइड करते हैं तो आप पाएंगे कि महत्वपूर्ण दिवस से 6 प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। पुरस्कार और सम्मान से अगर हम लोग बात करते हैं तो 7 प्रश्न पूछे गए हैं। पुस्तकें और लेखक से अगर हम लोग बात करें तो यहाँ से 6 प्रश्न पूछे गए हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये जो आपके 6 प्रश्न पूछे गए हैं इनमें से 3 आपकी पुरानी पुस्तकों से पूछे गए हैं, यानी कि जो हमारे प्राचीन समय में लिखी गई पुस्तकें थी, और 3 आपके करंट अफेयर्स की पुस्तकें हैं। रिपोर्ट और सूचकांक की बात करें तो यहाँ से आपके 2 प्रश्न पूछे गए हैं। शिखर सम्मेलन की बात करते हैं तो यहाँ से भी आपके 2 प्रश्न पूछे गए हैं। खेल से अगर हम लोग बात करें तो 3 प्रश्न पूछे गए हैं। भारत में प्रथम या प्रथम से संबंधित जो करंट अफेयर या जीके होता है उससे आपके 2 प्रश्न पूछे गए हैं। नृत्य, त्यौहार और मेलों की बात करें तो इनसे आपके 3 प्रश्न पूछे गए हैं। नियुक्तियों की बात करें तो यहाँ पर आपके 4 प्रश्न पूछे गए हैं और उत्तर प्रदेश से आपके पूछे गए हैं 7 प्रश्न। अब इनको आप थोड़ा सा आप यहाँ पर काउंट करिए तो ये आपके हो गए 13, इसके बाद में हो गए 19, यहाँ पर हुए 21, ये आपका हुआ 23, यहाँ पर हुआ 26, ये आपका हुआ 28, 28 के बाद में 31 और 31 4 35 और ये आपका हो गया 42। यानी कि यहाँ पर आप पाएंगे कि जो ये आपके 10 टॉपिक हैं यहाँ से 42 प्रश्न पूछे गए हैं। और यहाँ से आप अगर थोड़ा सा और देखेंगे तो आप अगर औसत निकालते हैं इस 42 का तो वह आपका आता है 21। यानी कि अगर आप इन 10 टॉपिक की तैयारी बेहतर तरीके से करते हैं तो ऐसा संभव है कि आप 21 के आसपास प्रश्नों को आसानी के साथ में अटेम्प्ट कर पाएँ। अब करंट अफेयर की बात करते हैं तो 20 से ज़्यादा कैटेगरी हो जाती है करंट अफेयर्स की। अब जाहिर सी बात है, जिन टॉपिक से प्रश्न नहीं पूछा जाता है उन टॉपिक की तैयारी करने से आपको कोई भी फायदा नहीं मिलने वाला है। तो इसीलिए मुख्य रूप से आपको उन्हीं के ऊपर फोकस करना है जिनसे आपके यहाँ पर प्रश्न पूछे जाते हैं और जो जो टॉपिक अपेक्षाकृत आसान भी है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि मान लीजिए साइंस और टेक से कोई एक क्वेश्चन यहाँ पर आपके एग्जाम में पूछ लिया गया, लेकिन साइंस एंड टेक टॉपिक की अगर हम बात करें तो वह काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड होता है और काफ़ी सारे चीज़ें आपको वहाँ पर कवर करनी होती हैं। और अगर मान लीजिए आप वहाँ पर 100 से 200 प्रश्नों को पढ़ते हैं और तब भी ऐसा संभव नहीं है कि उस टॉपिक से आपको यहाँ पर प्रश्न देखने को मिल जाए। उसी प्रकार से जो हमारे राज्यों की योजनाएं होती हैं या फिर जो राज्यों से संबंधित करंट अफेयर्स होते हैं उनके अगर हम लोग प्रश्नों की बात कर लें तो एक साल में कम से कम आपको 1500 प्रश्न यहाँ पर पढ़ने पड़ेंगे। और ज़रूरी भी नहीं है कि इन 1500 में से 2 से 3 प्रश्न भी आपके एग्जाम में पूछा जाए। तो बस आपको थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना है। पहले आपको फोकस करना है हमारे जो महत्वपूर्ण दिवस होते हैं, पुरस्कार और जो आपके सम्मान होते हैं। इसके अलावा जो हमारी पुस्तकें और लेखक होती हैं, रिपोर्ट और सूचकांक आपको पढ़ना ही है, शिखर सम्मेलन आपको पढ़ना ही है, विशेष तौर पर जो आपके अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन होते हैं। खेल के ऊपर आपको उतना ही पढ़ना है जितना मैं आपको बताऊंगा। प्रथम से संबंधित जीके और करंट अफेयर्स आप थोड़ा सा पढ़ सकते हैं। राज्यों के जो नृत्य होते हैं, यहाँ के जो त्यौहार हैं या फिर आपके मेले होते हैं, उन सभी के बारे में आपको पढ़ना है। नियुक्तियाँ जो होती हैं, यानी कि वर्तमान में कौन क्या है या जो अभी हाल ही में नियुक्तियाँ हुई हैं उनके बारे में आपको पढ़ना है। और उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित जो भी आपका जीके है या फिर करंट अफेयर्स है उसको भी आपको यहाँ पर पढ़ना होता है। तो इस प्रकार से आप थोड़ा सा समझ पाए होंगे कि किन टॉपिक के ऊपर आपको फोकस करना है और इसी से आप करंट अफेयर्स की तैयारी बेहतर तरीके से कर पाएंगे, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जिनमें आपको किसी भी पार्टिकुलर एग्जाम के बारे में कह करके पढ़ाया जाता है। लेकिन अगर आप उस वीडियो की वास्तविकता देखेंगे तो आप पाएंगे कि बहुत सारे प्रश्न या बहुत सारी चीज़ें उसमें ऐसी बताई जाती हैं जो कि आपके लिए बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं होती हैं, यानी कि केवल आप उन्हें पढ़ लेंगे लेकिन आपकी परीक्षा में पूछे जाने की उनकी संभावना बिल्कुल ना के बराबर होती है। तो यहाँ पर जो मैंने आपको बताया इसी के अनुसार आपको तैयारी करनी है। नीचे अगर आपको कोई डाउट होता है तो वह भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी अगर आप लोग चाहेंगे तो इसके ऊपर मैं पार्टिकुलर सीरीज बना दूंगा जिसमें हम लोग जीके और करंट अफेयर्स के सारे टॉपिक को डिस्कस कर लेंगे। वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी के उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ एक बार फिर से मेरा नमस्कार। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत और सबसे जरूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।